जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनावों के नतीजे जो है वो आ चुके हैं और आज हम बात जो करेंगे इन नतीजों की, उन आठ सीटों की जहां पर भारतीय जनता पार्टी अपना दमखम दिखा रही थी और साथ में इन आठ सीटों में से दो सीटों पर भाजपा के दिग्गज नेता जो है वो कंटेस्ट कर रहे थे। रजौरी और पुंछ काफ़ी चर्चा का विषय था क्योंकि रजौरी और पुंछ में भाजपा को उम्मीद थी कि यहाँ पर भाजपा अच्छा प्रदर्शन कर कर सकती है, लेकिन जो एक्सपेक्टेशन थी उससे हटकर जो है वो चुनावी नतीजे आए हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि Rajouri Poonch के अंदर कुल आठ विधानसभा क्षेत्र हैं और आठ में से केवल एक विधानसभा क्षेत्र में भाजपा को जीत मिली है, जबकि सात सीटें भाजपा जो है वो हार चुकी है। सबसे पहले रजौरी की बात करेंगे। रजौरी में कालाकोट सुंदरबनी जो विधानसभा क्षेत्र है, वहाँ पर जो है ऐतिहासिक जीत दर्ज की है भाजपा के जो कैंडिडेट हैं रणधीर सिंह उनका नाम है, जिन्होंने लगभग चौंतीस हज़ार इक्यानवे वोट लिए, तेरह हज़ार आठ सौ पचास वोटों की लीड से जो है वो जीते हैं, जो कि भाजपा की झोली में सीधे तौर पर ये सीट कालाकोट सुंदरबनी की साफ तौर पर वो आ गई है। जबकि उसके आ, उनके ओपोजिशन में नेशनल कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार थे, उन्हीं के भतीजे थे यशोवर्धन सिंह, उन्होंने भी बीस हज़ार दो सौ इकतालीस वोट लिए। इसके साथ हम आ जाते हैं नौशहरा सीट पर। नौशहरा सीट ना केवल जम्मू कश्मीर, ना केवल Rajouri Poonch, बल्कि पूरे देश की इस सीट पर नज़र थी। यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के एक लंबे समय से रहे प्रेसिडेंट यानी प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना चुनाव कंटेस्ट कर रहे थे और रविंदर रैना को यहाँ पर बहुत ही करारी हार का सामना करना पड़ा, जिसमें उनके मुकाबले में सुरेंद्र चौधरी थे। सुरेंद्र चौधरी जो कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार थे, तो उन्होंने लगभग अठहत्तर सौ उन्नीस वोटों से जो है वहाँ पर भारी जीत जो है वो दर्ज की है सुरेंद्र चौधरी ने। और सुरेंद्र चौधरी ने कुल वोट पैंतीस हज़ार उनहत्तर वोट जो है वो लिए हैं, जबकि रविंदर रैना को सताईस हज़ार दो सौ पचास वोट मिले हैं और अठहत्तर सौ उन्नीस वोटों से रविंदर रैना को उन्होंने पटकनी दी है, मतलब साफ तौर पर हराया है। अब रविंदर रैना की क्या कुछ लूप होल रहे, क्या कुछ नौशहरा के लोगों के साथ उनके मतभेद थे, वो लोगों ने इस चुनाव में साबित करके बता दिया कि रविंदर रैना चाहे प्रदेश अध्यक्ष हों या कुछ भी हों, वहाँ के लोगों ने उन्हें नापसंद किया है, जो साफ तौर पर रविंदर रैना वहाँ पर उनको हार का सामना करना पड़ा। अब इसके साथ सीधा चलते हैं रजौरी में। रजौरी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सीट थी। अगर रजौरी विधानसभा की बात करें तो रजौरी विधानसभा में जनरल सेक्रेटरी भाजपा के विबोध गुप्ता वो चुनाव कंटेस्ट कर रहे थे और उनके मुकाबले में नेशनल कॉन्फ्रेंस के, माफ़ कीजिएगा, उनके मुकाबले में इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी अलायंस सीट थी, इफ्तिखार अहमद थे वहाँ, जिसके बाद उन्होंने अपना दमखम काफ़ी अच्छा दिखाया और विबोध गुप्ता को भी यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा। यानी जो रजौरी में की सीट थी यहाँ पर चौदह सौ चार वोटों से इफ्तिखार अहमद कांग्रेस के वो जीत गए हैं, जबकि बीजेपी को यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा विबोध गुप्ता को। ये आपको बताना चाहेंगे कि जो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ तेईस वोट जो है वो कांग्रेस के जो उम्मीदवार थे उन्होंने लिए, जबकि विबोध गुप्ता को सताईस हज़ार पाँच सौ उन्नीस वोट मिले हैं। ये सीट भी साफ तौर पर भाजपा यहाँ से हार गई, जबकि रविंदर रैना और विबोध गुप्ता ये दोनों बड़े नेता थे भाजपा की तरफ से। और इसके साथ रजौरी के साथ हम चलते हैं सीधा थाना मंडी। थाना मंडी में जो है वहाँ पर तो काफ़ी अटकलें लगाई जा रही थी कि भाजपा जो है वहाँ पर अच्छा प्रदर्शन करेगी, लेकिन कहीं ना कहीं वहाँ भी भाजपा को हार का सामना करना पड़ा, जबकि वहाँ पर मुकाबला सीधा तौर पर मुजफ्फर इकबाल खान जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे, बतौर फार्मर जज थे, उनके बीच में भाजपा का यानी मोहम्मद इकबाल मलिक का मुकाबला था। और तीसरे वहाँ पर पीडीपी के कैंडिडेट कमर हुसैन थे जो ऑलरेडी पहले भी विधायक रह चुके हैं। यहाँ पर मुजफ्फर इकबाल खान को लोगों ने पसंद किया और मुजफ्फर इकबाल खान इकतीस हज़ार एक सौ चौंतीस वोट उन्होंने लिए और मोहम्मद इकबाल मलिक चौबीस हज़ार पाँच सौ बावन वोट उन्होंने लिए और ये कमर हुसैन ने बीस हज़ार एक सौ पैंतालीस वोट लिए और साफ तौर पर पैंसठ सौ बयासी वोटों से जो है मुजफ्फर इकबाल खान जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे वो वहाँ पर जीत गए। हालांकि किसी ने एक्सपेक्ट किया नहीं था कि एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, क्योंकि वो नेशनल कॉन्फ्रेंस से एफिलेटेड थे और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने उन्होंने टिकट नहीं दिया, जिसके बाद वहाँ पर उनकी वो लगातार जो है वो नाराज़गी चल रही थी और वहाँ पर वो उन्होंने जीत दर्ज कर ली। अब इसके साथ रजौरी की एक सीट पर और चलते हैं, वो है बुदल विधानसभा क्षेत्र। बुदल में जुल्फ़िकार चौधरी जो पूर्व मंत्री भी रहे हैं, उनकी भी काफ़ी अटकलें और काफ़ी दमखम दिखाया था कि वो जो है उन्होंने जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी को छोड़कर उन्होंने भाजपा का दामन थामा और काफ़ी ये कयास लगाए जा रहे थे कि वो काफ़ी वहाँ पर बारी हैं, लेकिन जनता ने उन्हें भी नापसंद किया, बल्कि वो उनके जो भांजा वहाँ पर जावेद इकबाल का नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से कंटेस्ट कर रहे थे वो वहाँ पर जीत गए। यानी नेशनल कॉन्फ्रेंस को वहाँ बतालीस हज़ार तरतालीस वोट मिले और जुल्फ़िकार अली जो कि चौधरी जुल्फ़िकार अली फॉर्मर मंत्री भी रहे हैं बीजेपी के, उनको तेईस हज़ार एक सौ पैंतीस वोट जो है वो मिले हैं। और इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा अठारह हज़ार नौ सौ आठ वोटों की बढ़त से जावेद इकबाल ने जीत दर्ज की। ये एक ऐतिहासिक जीत थी जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा जो है वो आंकड़ा दिखाई देता है। अब इसके साथ ये रहा रजौरी की पांच सीटों का जो हमने आपको बताया कि कहाँ कहाँ भाजपा को नुकसान हुआ और कहाँ कहाँ जो है वो कौन कौन कैंडिडेट जीता है। आप सीधा तौर पर आते हैं डिस्ट्रिक्ट पुंछ पे। पुंछ भी काफ़ी चर्चा का विषय था। पुंछ के अंदर तीन विधानसभा क्षेत्र हैं, पुंछ हवेली, मेंढर और सुरनकोट। सबसे पहले हम पुंछ हवेली की बात करते हैं। पुंछ हवेली में पैराशूट कैंडिडेट जो है वो भाजपा के अब्दुल गनी को जो है वो उतारा गया था, जो कि पहले कांग्रेस में थे और डीडीसी भी रहे हैं। लेकिन यहाँ पर साफ तौर पर क्या हुआ कि उनके मुकाबले में एजाज़ खान जो एजाज़ अहमद जो जान जो कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार थे, जो कि फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला के बेहद ख़ास माने जाते हैं।
उन्होंने वहाँ पर जीत दर्ज की है और मैं आपको जीत का आंकड़ा जो बताऊंगा कि उनकी लीड क्या रही है, बीस हज़ार आठ सौ उनासी वोटों से जो है अजाज़ अहमद जान नेशनल कॉन्फ्रेंस के उन्होंने जीत दर्ज की, जबकि अब्दुल गनी को बीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वोट मिले हैं। और दूसरी तरफ एक एक्स विधायक भी जो लड़ रहे थे शाह मोहम्मद तांत्रे, उन्हें भी नब्बे सौ नब्बे वोट जो है वो मिले हैं, यानी नौ हज़ार नब्बे वोट जो है वो उन्होंने भी लिए हैं। तो यहाँ पर साफ तौर पर भाजपा को हार का सामना करना पड़ा और अजाज जान वहाँ से हवेली कॉन्स्टिट्यूंसी से जीत गए। इसके साथ अब आते हैं मेंढर। मेंढर एक काफ़ी चर्चा का विषय रहती है और मेंढर में जो चुनावी नतीजे आए हैं वो भी काफ़ी कमाल करने वाले नतीजे आए हैं। मेंढर में जावेद राना जो कि काफ़ी दिग्गज नेता नेशनल कॉन्फ्रेंस के माने जाते हैं और इस बार उन्होंने एक बार फिर बहुत बड़ी मात्रा में जो है लीड लेकर जीत दर्ज की है। जावेद अहमद राना तीसरी बार विधायक बने हैं, तीसरी बार उन्होंने जीत जो है वो दर्ज की है। दो बार पहले भी वो विधायक रह चुके हैं और जावेद राना ने इकतीस हज़ार तीन सौ छियासी वोट लिए, जिसमें जो मुर्तज़ा अहमद खान है जो कि भाजपा की टिकट पर लड़ रहे थे, जो कि पहाड़ी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते थे, उन्हें सोलह हज़ार पाँच सौ बानवे वोट मिले। यानी यहाँ पर सीधा सीधा मैं आपको बताना चाहूँगा कि जावेद राना को चौदह हज़ार सात सौ चौरानवे वोटों की बढ़त से जो है इन्होंने जीत हासिल की है, जबकि मोहम्मद अशफाक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट से इन्होंने तेरह हज़ार तीन सौ बाईस वोट लिए और डॉक्टर शहजाद अहमद मलिक जो कि एक जिनकी सियासत में एक नई एंट्री थी, पहली बार कंटेस्ट इन्होंने चुनाव किया और दस हज़ार चार सौ तैंतीस वोट इन्होंने भी लिए। तो ये था मेंढर का। मेंढर में भी भाजपा को करारी हार का सामना करना पड़ा। नेशनल कॉन्फ्रेंस की झोली में ये भी मेंढर की सीट पड़ गई। जबकि अब बात करते हैं सुरनकोट। सुरनकोट इसलिए बेहद खास था कि ऐसा माना जा रहा था कि सुरनकोट की सीट जो है वो भाजपा जीत सकती है, लेकिन सुरनकोट में भी कुछ पलट कर यानी कुछ हट कर सब कुछ सामने आया, जबकि वहाँ पर ये उम्मीदें थी कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और जो कांग्रेस का अलायंस थे, वहाँ पर अलायंस कैंडिडेट जो है मोहम्मद शाह नवाज़ चौधरी वहाँ पर चुनाव कंटेस्ट कर रहे थे। शाह नवाज़ चौधरी जो कि कांग्रेस के उम्मीदवार थे, राहुल गांधी के बेहद खास माने जाते हैं और राहुल गांधी उनके चुनाव प्रचार में भी आए थे, वो कांग्रेस की तरफ से थे। और दूसरी तरफ भाजपा के जो दिग्गज नेता जिन्हें कहा जाता था महरूम सईद मुश्ताक बुखारी, जिनका इस दौरान ही निधन हुआ था, जो कि इस दुनिया से चल बसे, आ, उनका मुकाबला साफ तौर पर देखा जा रहा था। और तीसरे जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे वो थे चौधरी मोहम्मद अकरम। अब यहाँ पर मुकाबला जो देखा जा रहा था, जो चर्चा का विषय था, वो साफ तौर पर सईद मुश्ताक बुखारी और कांग्रेस के शाहनवाज चौधरी में देखा जा रहा था। हालांकि जो इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे मोहम्मद अकरम चौधरी, वो भी पहले विधायक रह चुके थे, वो नेशनल कॉन्फ्रेंस में थे और उनकी नाराज़गी थी कि उन्हें टिकट जो है वो यहाँ वहाँ पर नहीं दिया गया। उन्होंने ये ठानी कि मैं जो चुनाव है वो इंडिपेंडेंट कंटेस्ट करूंगा, लेकिन हैरान करने वाले आंकड़े जब सामने आए कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट चौधरी मोहम्मद अकरम जो है वो सुरनकोट से जीत गए। उन्होंने काफ़ी अच्छी अच्छी मतलब कि वहाँ पर प्रदर्शन किया और मैं आपको बताना चाहूँगा उन्होंने चौंतीस हज़ार दो सौ एक वोट लिए, जबकि मुश्ताक अहमद जो बुखारी हैं उन्होंने तेईस हज़ार तेईस हज़ार सात सौ तिहत्तर वोट लिए, मोहम्मद शाह नवाज़ पच्चीस हज़ार तीन सौ पचास वोट लिए और ये ये सीट भी सीधे सीधे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट यानी मोहम्मद अकरम की झोली में साफ तौर पर चली गई। ये था Rajouri Poonch का आंकड़ा। कहीं ना कहीं भाजपा को काफ़ी उम्मीदें थी क्योंकि इन दोनों खित्तों में, यानी जो पीर पंचाल खित्ता है, यहाँ पर आठ सीटों पर जो पहाड़ी समुदाय की जो है वो काफ़ी संख्या में लोग थे और भाजपा ने एक दाव खेला था कि क्योंकि जब से रिजर्वेशन में जो है वो पहाड़ियों को लाया तो यहाँ पर उम्मीद थी भाजपा को कि यहाँ पर सीटें जो है वो निकल सकती है। हालांकि इन आठ सीटों में से केवल एक ही सीट जो कि भाजपा की झोली में गई वो गई है कालाकोट सुंदरबनी। वहाँ पर लोगों ने भाजपा पर जो है अपना विश्वास जताया है और बाकी सीटें जो है भारतीय जनता पार्टी साफ तौर पर हार गई है। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि बड़ी शॉकिंग जो ये था भाजपा के लिए, जो सबसे बड़ा झटका था कि प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना और विबोध गुप्ता दोनों सीटें जो है वो हार गए, एक नौशहरा कॉन्स्टिट्यूंसी से, दूसरे रजौरी विधानसभा क्षेत्र से। तो ये था आज चुनावी नतीजे खित्ता पीर पंचाल। हालांकि जो फाइनल आंकड़े आए हैं वो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है, कांग्रेस ने भी ली है, इंडिपेंडेंट और ये तमाम तरह के, भाजपा ने भी। बहरहाल साफ तौर पर मोटा मोटा अगर देखा जाए तो सरकार नेशनल कॉन्फ्रेंस और इंडियन नेशनल कांग्रेस की अलायंस सरकार जो है वो बनती दिख रही है, जबकि महबूबा मुफ्ती पीडीपी ने पूरे जम्मू कश्मीर में केवल दो सीटें हासिल की हैं, तो उसका भी मानना है कि वो भी नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के साथ जाएंगी। तो अब देखना यह है कि कब ये फाइनली जम्मू कश्मीर का जो मुख्यमंत्री है वो किसे चुना जाएगा। हालांकि फारूक अब्दुल्ला ने ऐलान कर दिया है कि जम्मू कश्मीर के जो मुख्यमंत्री है वो उमर अब्दुल्ला जो है वो होंगे। तो ये थी चुनावी चर्चा और लगातार आप the publish mirror के माध्यम से ये देख रहे थे कि किस तरीके से इन चुनावों में लगातार हम प्रॉपर अपडेट आपके लिए कर रहे थे। और आज भी सुबह से आप देख सकते हैं कि जहां-जहां से भी चुनावी चुनाव के रुझान आ रहे हैं वहां से हमारे रिपोर्टर, हमारे संवाददाता और हमारी टीम्स जो है वो प्रॉपर ये अपडेट्स जो है वो दे रही थी। बहरहाल भारतीय जनता पार्टी जो है वो उनतीस सीटों पर सिमट गई, अभी उनतीस पे आगे चल रही थी। और साथ में आपको ये भी बताना चाहेंगे कि साफ तौर पर इंडियन नेशनल कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार जो है वो देखी जा सकती है। आप देखते रहिए the publish mirror. नमस्कार।